पता आपकी जान कौन लेना चाहता है? आप खुद आप खुद अपने सबसे बड़े दुश्मन आपके अंदर की आवाज हर सुबह आपको कहती है उठ जा दोस्त, आदा गंटा एकसेस कर ले आप क्या कहते हो? नहीं, कल करो कल फिर वोई आवाज बिचारी आपको याद दिलाती है भाई, कुछ नहीं तो वॉक ही कर ले आप कहते हो नहीं, आज संडे है, मंडे को करेंगे जब आप रसगुले गटक रहे होते हो तो वोई आवाज फिर कहती है भाई, रुख जा, कितना माल ठूसेगा पर आप सुनते का हो तो आपका दुश्मन कौन हुआ आप खुद अब भी वक्त है, समझ जाओ आज मैं आपको पांच छोटे नुस्के बताऊंगा समझ लोगे, तो जिन्दगी बदल जाएगी आपकी ए दर्वाजा खुल एक मिनट अब समझ लो, ये आप हो ए दर्वाजा खुलना है दूसरों की नहीं अपनी टांग का इस्तमाल करो दर्वाजा खुद खोलो अरे एक्सेसाइज नहीं करते हो तो कम से कम ये छोटे-छोटे वॉक तो कर लो तू? एक बार और घंटी बजाना मुझे वॉक करने है पज़ा पज़ा लिफ्ट की बजाए सीड़ियां ले लो वॉक करने के लिए छोटे भाने ढूंडो आच्वे माले पे घर है मेरा? अरे कम से कम दो फ्लोर तो चड़ लो उसके बाद ले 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 ना धीरे धीरे तुमारी एनर्जी बढ़ेगी फिर दिन में कम से कम आदा गंटा योगा, डान्स, जिम या वॉक जरूर करने मीठा और नमक कम करो अगर कम नहीं कर सकते तो आधा करो एक चमच की बज़ा है आधा अरे अरे रुको गुलाब जाम उन गटकने का मन करे तो एक पूरा नहीं एक छोटा सा तुकडा खालो अंकल जी अंकल जी अगर डाबेटिक है तो उनको मीठा बिलकुल नहीं, ओके? एक पूरा नहीं तले वे खाने से बिलकुल दूर भागो अगर ऐसा लगे कि तुम इच्छा नहीं मार सकते हो तो फैसला करो कि हफते में सिर्फ एक दिन थोड़ा सा खाओगे साटड़े या संड़े फिक्स कर संड़े भाई साब मज़े से खाओ बस सरफ इतना ध्यान रहे कि आपके प्लेट में हर वक्स सबजी की मात्रा दूसरी चीजों से ज्यादा हो ज्यादा भाई साब आप सुपर मैन की फैमिली से नहीं हो कलस्टरॉल, बलड प्रेशर, डाइबिटीज, ये सारी बिमारी आपको हो सकती है अगर आपकी उमर 35 के उपर है तो साल में एक बार बलड टेस्ट जरूर करवाईए अपने डॉक्टर से मिलो उमर भेर कि अब़ को... क्यांने साल में वहीं हो